राज्य के सभी सरकारी स्कूलों के टाइमिंग में बड़ा बदलाव किया गया है, जिस कारण शिक्षकों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news और मैं हूं यति आपके साथ। राज्य के सभी सरकारी स्कूलों को 16 मई से सुबह 6 बजे से दोपहर 12 बजे तक अब संचालित किया जाना है। ये समय 30 जून तक प्रभावी रहने वाला है। मिशन दक्ष कार्यक्रम के तहत बच्चों के लिए विशेष कक्षाएं चलाई जा रही है। इस संबंध में शिक्षा विभाग के निर्देशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने सभी जिलों को निर्देश जारी किया है। निर्देश के मुताबिक विशेष कक्षाओं के दौरान छात्र छात्राओं को मध्याह्न भोजन जो मिड डे मील मिलता है वो अब 10 से साढ़े दस बजे के बीच ही दे दिया जाएगा। गर्मी के कारण बच्चों के स्वास्थ्य में प्रतिकूल असर ना पड़े, इसको देखते हुए शिक्षा विभाग ने सरकारी विद्यालयों में विशेष कक्षाओं के संचालन के समय में बदलाव करने का निर्णय लिया है। ये पहली बार बिहार के सरकारी स्कूलों के शिक्षकों की गर्मी की छुट्टी में उनको स्कूल आना पड़ रहा है। देखिए, इससे पहले कभी नहीं हुआ था, लेकिन एसीएस kk pathak ने फरमान जारी किया और सरकारी स्कूलों के शिक्षकों को गर्मियों की छुट्टियों में भी स्कूल आने को कहा। और अब गर्मी छुट्टी खत्म होने वाली है और शिक्षकों की परेशानियां जो हैं वो अब बढ़ सकती हैं। दरअसल मुश्किलें और ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि अब शिक्षकों को सुबह 9 बजे से दोपहर 1:30 बजे तक स्कूल में अपना समय देना होगा। ये रूटीन गर्मी के छुट्टियों के बाद यानी कि 16 मई से शुरू होने वाला है और 30 जून तक ऐसा ही रूटीन रहने वाला है। इस रूटीन को लेकर माध्यमिक शिक्षा निर्देशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव ने आदेश जारी किया है। उस आदेश के मुताबिक 16 मई से सुबह 6 से 12 बजे तक शिक्षण कार्य चलेंगे और 12 बजे के बाद शिक्षक स्कूल में कमजोर बच्चों को पढ़ाई देंगे। जी हाँ, जो मिशन दक्ष का कार्यकाल चल रहा है, मिशन दक्ष के अंदर जो क्लासेस हो रही हैं उसके तर्ज पर बच्चों को 12 बजे के बाद पढ़ाया जाएगा और बच्चों की कॉपियां वगैरह जो जांच होती है ये सब उसी समय में 12 बजे के बाद किया जाएगा। सभी शिक्षक 1:30 बजे तक स्कूल से प्रस्थान कर सकेंगे। देखिए, स्कूल सुबह शिक्षकों को 6 बजे आना होगा, 12 बजे तक नॉर्मल जो पढ़ाई होती है वो होगी और उसके बाद 1.5 घंटे जो मिशन दक्ष के तहत क्लासेस चल रही हैं उसमें शिक्षकों को रहना अनिवार्य होगा और 1:30 बजे के बाद ही स्कूल से शिक्षक निकल सकेंगे। ये रूटीन आगामी 30 जून तक लागू रहने वाला है। वहीं इस आदेश में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश दिया गया है कि स्कूलों में 90% छात्र छात्राओं की उपस्थिति सुनिश्चित की जाए। जी हाँ, 90% जो छात्र छात्राओं का अटेंडेंस है स्कूल में उसे भी सुनिश्चित किया जाए। इसे लेकर भी जिला शिक्षा पदाधिकारी को निर्देश जारी कराया गया है। इसके लिए प्रधानाध्यापक को भी विशेष रूप से निर्देशित करने का आदेश दिया गया है। साथ ही पदाधिकारी को सारी चीजों पर ध्यान रखने के लिए कहा गया। बताते चले कि गर्मियों की छुट्टी में पहली बार kk pathak के आदेश पर शिक्षक स्कूल आ रहे हैं। अभी मिशन दक्ष के तहत सुबह 8 से 10 बजे तक पढ़ाई होती है और उसके बाद बच्चों को छुट्टी दी जाती है, लेकिन अब सुबह छह बजे से ही स्कूल में पठन पाठन शुरू होगा और शिक्षकों को भी छह बजे तक स्कूल आ जाना होगा। कई शिक्षक अभी भी स्कूल से काफी दूर रहते हैं, तो उनके लिए हम बता दें कि यदि आप छह बजे तक नहीं आते हैं तो जैसा आदेश जारी हुआ है उसके मुताबिक अगर आप विलंब से स्कूल आते हैं तो फिर kk pathak का चाबुक आप पर चल सकता है। darsh news पर फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया और बिहार झारखंड की तमाम खबरों को देखते रहने के लिए बने रहें darsh news के साथ। धन्यवाद।